Hello students, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So Jammu and Kashmir SET Paper 1 preparation में Research Aptitude में आज हम देखेंगे Different Applications Of ICT Used In Research, यानी कि रिसर्च को बेहतर बनाने के लिए हम कैसे आईसीटी मतलब इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी यानी कि टेक्नोलॉजी, इंटरनेट, कंप्यूटर, ये सब चीज़ों का इस्तेमाल करके हम कैसे अपने रिसर्च को बेहतर बना सकते हैं, आसान बना सकते हैं, ये सभी चीज़ें आज के सेशन में हम कवर करेंगे जो कि एग्जामिनेशन के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं।
सेशन को स्टार्ट करने से पहले आपको पता होना चाहिए कि jammu kashmir SET Exam को क्वालिफाई करने के लिए पेपर 1 preparation पर आपको बहुत ध्यान देना है। सो, इसमें आपको स्मार्ट preparation कैसे करना है, कैसे आप लोग 75 प्लस स्कोर कर सकते हो, इसके लिए कंप्लीट कोर्स हमने लॉन्च किया है जिसमें आपको फुल सिलेबस वीडियो लेक्चर्स हम प्रोवाइड करवाते हैं। सो एग्जामिनेशन से पहले आपका पूरा सिलेबस कवर करवाने की 100% श्योरिटी मैं देती हूँ। हर एक वीडियो लेक्चर में smart tricks और शॉर्ट ट्रिक्स के साथ आपको बहुत ही सिंपल और इजी लैंग्वेज में सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर करवा दिए जाएंगे। फुल सिलेबस नोट्स यहाँ पर आपको पीडीएफ के फॉर्मेट में हम प्रोवाइड करवाते हैं, जिसको बहुत ही आसानी से आप सभी अपने मोबाइल फोन में भी डाउनलोड करके कभी भी कहीं पर पढ़ सकते हो। फुल सिलेबस मॉक टेस्ट में कंप्लीट 10 यूनिट्स को कवर किया गया है, जिसमें से एज इट इज क्वेश्चंस बहुत बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। एंड इस मॉक टेस्ट से आपको एक क्लियर आइडिया ये भी हो जाएगा कि किस लेवल के क्वेश्चंस इस पेपर में पूछे जाते हैं। इसके अलावा previous year questions with solution हम आपको देते हैं, जिससे आपको ये भी पता चल जाएगा कि काफी सारे क्वेश्चंस एग्जाम में रिपीट होते हैं, कैसे आपने करेक्ट आंसर को आइडेंटिफाई करना है और एग्जाम का क्या लेवल है। इसके अलावा 2000 प्लस एमसीक्यू क्वेश्चन बैंक, जिसमें हर एक क्वेश्चन के सॉल्यूशन के साथ आपको डिटेल में एक्सप्लेनेशन भी प्रोवाइड करवाई जाती है। एंड अगर आपके कोई कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है तो 2000 एमसीक्यू पीडीएफ में आपके वो कॉन्सेप्ट में बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे, इस चीज की भी मैं आपको श्योरिटी देती हूँ। सो गिवन व्हाट्सएप नंबर्स पर आप जल्दी से कांटेक्ट कर लीजिए। इसको ज्वाइन करने के लिए सिर्फ आपको एक ही बार फीस देनी है, वो भी सिर्फ 2000 रुपए। जब तक आपका ये एग्जाम नहीं हो जाता तब तक आप इस कोर्स का बेनिफिट उठा सकते हो, सिर्फ एक ही बार ये फीस आपको देनी है। इसके अलावा फ्री वीडियोस चाहते हो, कोर्स की फीस पे करने से पहले एक्सेस चाहते हो तो आप लोग ग्लोबल ऑनलाइन ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। ऐप डाउनलोड करने के बाद स्टोर सेक्शन पे आपको सर्च बार में कोर्स का नाम लिखना है, कोर्स का ओवरव्यू आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर आप इसका पूरी जानकारी ले सकते हो। कंटेंट सेक्शन पर क्लिक करोगे तो आपके सामने पेपर 1 का कंप्लीट सिलेबस है, मॉक टेस्ट है, 2000 एमसीक्यू पीडीएफ है। एंड यहाँ पर आप देख सकते हो यूनिट वाइज फोल्डर्स हैं जिसमें आपको टेस्ट भी मिल जाएंगे, वीडियो लेक्चर्स भी मिल जाएंगे और एक पीडीएफ फाइल मिल जाएगी जिसमें कंप्लीट आपको यहाँ पर नोट्स हम प्रोवाइड करवाते हैं इंग्लिश एंड हिंदी दोनों ही लैंग्वेजेस में। जैसे अगर हम रिसर्च की बात करें, आप देख सकते हो थियोरी लेक्चर्स अवेलेबल है, एमसीक्यूज लेक्चर्स अवेलेबल है, नोट्स और टेस्ट सीरीज यहाँ पर हम आपको एग्जाम के लेवल के हिसाब से प्रोवाइड करवाते हैं। सो आज ही गिवन व्हाट्सएप नंबर्स पर जल्दी से कांटेक्ट कीजिए एंड इस कोर्स का बेनिफिट उठाइए।
का नाम है applications of ICT in research. तो सबसे पहले आप लोगों को रिसर्च का मतलब पता होना चाहिए, जो आई होप आप लोगों को अभी तक पता होगा।
अब बात करते हैं आईसीटी की। आईसीटी का मतलब होता है इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, यानी कि जो भी हम लोग सिंपल लैंग्वेज में बोलें कि हम लोग जो कंप्यूटर्स यूज़ करते हैं ना, कंप्यूटर, लैपटॉप, इंटरनेट, मोबाइल, ये सब चीज़ें जो हम लोग यूज़ करते हैं, ये सब चीज़ें आईसीटी के अंदर आती हैं। सो इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ कि कंप्यूटर, मोबाइल, इंटरनेट, लैपटॉप्स, ठीक है, ये सब चीज़ें हमारी रिसर्च में हमारी किस तरह से हेल्प कर सकती हैं, हमारे रिसर्च प्रोसेस को किस तरह से हम इजी बना सकते हैं अगर हम लोग इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी का यूज़ करते हैं, right. So it refers to the technology that provide access to information through telecommunications. अब जैसे कि आप सभी अभी ये क्लास मेरी अटेंड कर रहे हो, यहाँ पे क्या है, आप लोग मोबाइल, लैपटॉप, कंप्यूटर्स, इन सब चीज़ों के थ्रू क्लास अटेंड कर रहे हो, ठीक है। तो ये भी क्या है, ये आईसीटी है। तो इसको हम बोल सकते हैं कि आईसीटी आप लोगों के पीएचडी प्रिपरेशन में हेल्प कर रहा है, आईसीटी आपकी एजुकेशन में आपकी हेल्प कर रहा है, ठीक है। इसके थ्रू क्या होता है, आप लोग कहीं से भी किसी भी तरह की इंफॉर्मेशन को टेलीकम्युनिकेशन के थ्रू इजीली एक्सेस कर सकते हो, ठीक है। इसमें आता है इंटरनेट, वायरलेस नेटवर्क, जो हमारे मोबाइल का नेटवर्क या कंप्यूटर का नेटवर्क होता है, वाईफाई हम जिसको बोलते हैं, ठीक है। सेलफोन्स यानी कि हमारे मोबाइल फोन्स, और भी कम्युनिकेशन मीडिया जैसे कि लैपटॉप्स हैं, कंप्यूटर्स हैं, ठीक है। सो आई होप ये बेसिक कॉन्सेप्ट जो है आईसीटी का आपको पता चल गया है एंड बेसिक आइडिया हो गया है कि आईसीटी को हम रिसर्च में किस तरह से यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं applications of ICT are mainly used by the researchers for its ability to ease the knowledge gathering process and to enhance resource development. अब जैसे आप लोग पीएचडी में एडमिशन लेने वाले हो, आप लोग रिसर्च स्टार्ट करोगे तो आप सब रिसर्चर बन जाओगे, ठीक है। सो रिसर्चर्स आप लोग बन गए हो तो आप लोगों को अगर कोई भी डेटा कलेक्ट करना है, किसी पर्टिकुलर चीज़ के बारे में आपको लोगों का फीडबैक लेना है, तो आप लोग आईसीटी की हेल्प से ले सकते हो, ठीक है। ऐसे पहले क्या होता था, डेटा गैदर करने के लिए, लोगों के रिव्यूज़ लेने के लिए हमें लोगों के बीच में जाना पड़ता था एंड फिर हम उनसे रिव्यूज़ मांगते थे कि आप लोगों का इस बारे में क्या कहना है। लेकिन अब क्या है, आईसीटी में हम लोग देख सकते हैं पोल्स होते हैं, जैसे कि फेसबुक होता है, लिंक्डइन होता है, यहाँ पे हमारे जो भी व्यूज़ हैं, ठीक है, उसको हम लोग पोल्स की हेल्प से प्रेजेंट कर सकते हैं किसी के सामने भी, राइट। सो नेक्स्ट आता है the best use of ICT tools would be to improve cognitive skills and thus helps discriminate, analyse and create information rather than simply accumulate, right. So अब बात करते हैं हम लोग कि आईसीटी टूल्स जो है वो रिसर्चर्स की किस किस चीज़ में बेसिकली हेल्प करते हैं। पहला आता है आइडेंटिफाई अप्रोप्रिएट इंफॉर्मेशन सोर्सेज।
अब आप लोगों को अगर रिसर्च के लिए टॉपिक नहीं मिल रहा है, आप लोगों को टॉपिक सर्च करना है, ठीक है, उस टॉपिक में फर्दर किस किस ने रिसर्च की है, पहले कौन कौन सी किस किस लोगों ने इसमें रिसर्च की है एंड उनके क्या व्यूज़ हैं इस चीज़ को लेकर के, उन लोगों ने क्या कंक्लूड किया है, वो सब चीज़ें देखनी होंगी। तो वो सब चीज़ें आप लोग इंटरनेट के थ्रू बहुत ईजीली देख सकते हो, ठीक है। सो ये कौन कौन सी वेबसाइट्स हैं, कहाँ पे हम ये चीज़ें देख सकते हैं, ये सब चीज़ें भी इंपॉर्टेंट हैं, वहाँ से भी क्वेश्चन आते हैं। तो ये क्योंकि हमारा आईसीटी का लेक्चर का पार्ट वन है, जो पार्ट टू है वहाँ पे मैं सेपरेटली आप लोगों को सभी वेबसाइट्स के नाम बताने वाली हूँ कि कहाँ पे आप लोग प्रीवियस थीसिस को देख सकते हो, कहाँ पे आप लोग प्लेगरिज्म यानी कि डुप्लीकेसी को चेक कर सकते हो, ठीक है। सो पार्ट टू जो है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, राइट। सो नेक्स्ट है क्रिटिकली एनालाइज इंफॉर्मेशन, यानी कि जो भी इंफॉर्मेशन हमने गैदर की है किस तरह से हम लोग उसको एनालाइज करेंगे कि क्या ये एक्यूरेट है या नहीं है, क्या ये डुप्लीकेट डेटा तो नहीं है, या फिर अगर इस टॉपिक पे पहले किसी और ने इसी इंफॉर्मेशन को कलेक्ट किया है तो उसका क्या रिजल्ट आया है, किसी ने उस पर ऑब्जेक्शन तो नहीं की है, ये वैलिड है या नहीं है। एक तरह से हम बोल सकते हैं जो भी इंफॉर्मेशन हम कलेक्ट करते हैं उसकी वैलिडिटी को चेक करने के लिए भी हम लोग आईसीटी का यूज़ कर सकते हैं। इफेक्टिव अगर हमें अपनी रिसर्च को बनाना है, इंफॉर्मेशन को प्रॉपरली मैनेज करना है तो भी आईसीटी यूज़ होता है। टेन अप टू टेन डेटाबेसेस को हम लोग इलेक्ट्रॉनिक सोर्सेज के थ्रू जो है सर्च कर सकते हैं आईसीटी का यूज़ करके। तो ये भी एक इसका मेजर जो है डिसएडवांटेज, सॉरी मेजर एक एडवांटेज है, राइट। नेक्स्ट आता है applications of ICT have many effects on research. ये हमने बता दिया कि बहुत जगह आईसीटी का हम यूज कर सकते हैं, ठीक है। अब है कि इसको तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया जाता है। पहला है प्री डेटा एनालिसिस। अब आप लोग जब रिसर्च करते हो तो रिसर्च अपनी स्टार्ट करने से पहले आप लोग बहुत कुछ सोचते हो, हाइपोथेसिस जनरेट करते हो, प्रॉब्लम जनरेट करते हो। तो रिसर्च एक्चुअल स्टार्ट होने से पहले जो फेज आता है उसको बोला जाता है प्री डेटा एनालिसिस। रिसर्च के टाइम पे जो चीज़ें होती हैं वो होती है इन डेटा एनालिसिस, ठीक है। एंड रिसर्च के बाद जो भी एनालिसिस होता है उसको बोला जाता है पोस्ट डेटा एनालिसिस, ठीक है। सो इन चीज़ों को हम लोग यहाँ पे डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। सो प्री डेटा एनालिसिस में आता है कि जो लिटरेचर है, जो भी हमारा रिसर्च की प्रॉब्लम है, रिसर्च का टॉपिक है, उस पर पहले किस किस ने रिसर्च किया है वो हमें पता होना चाहिए। लिटरेचर सर्च जिसको बोलते हैं, आर्टिकल अवेलेबिलिटी बोलते हैं, ठीक है, थीसिस और डिसर्टेशन अवेलेबिलिटी बोलते हैं, या फिर इस टॉपिक के बारे में और ज़्यादा सर्च करना चाहते हैं कि प्रॉब्लम कैसे रेज हुई, कहाँ से रेज हुई, क्या क्या इस पे पहले डिस्कशन हो चुकी हैं, ठीक है, ये सब चीज़ें प्री डेटा एनालिसिस के कैटेगरी में आता है। तो इसके लिए हमारा जैसे गूगल स्कॉलर्स होते हैं, ठीक है, एस एस आर एन चीज़ें यूज़ होती हैं। इसके साथ ही हम लोग स्प्रिंगर लिंक को यूज़ कर सकते हैं। ये जितने भी नाम मैं बोल रही हूँ आप लोगों ने अभी कंफ्यूज नहीं होना है, नेक्स्ट लेक्चर में मैं इसको एग्जाम्पल के साथ डिस्कस करूँगी, ठीक है। इसके बाद आता है इन डेटा एनालिसिस, यानी कि application of ICT in data analysis.
सो इन डेटा एनालिसिस में आता है हमारा qualitative, qualitative data analysis and quantitative data analysis, ठीक है। सो ये दोनों चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। इस पे एक सेपरेट वीडियो मैंने बनाई है जो कि आप लोग देख सकते हो, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक ऐड कर दूंगी। नेक्स्ट आता है application of ICT in post data analysis. Post data analysis में आता है जैसे कि रेफरेंसेस हमारे आते हैं, ठीक है, बिब्लियोग्राफी आती है, ठीक है, आर्टिकल एंड थीसिस जो हमने डिस्कशन किया था अपने रिसर्चर्स के साथ, सुपरवाइजर्स के साथ, वो सब चीज़ें आती हैं इसमें, ठीक है। इसके अलावा प्लेगरिज्म यानी कि डुप्लीकेसी डिटेक्शन जो होती है वो सब चीज़ें पोस्ट डेटा एनालिसिस के अंदर आती हैं। यानी कि हम लोगों ने क्या होता है, रिसर्च एक बार कर ली, हमारी थीसिस रेडी है, सब कुछ चीज़ें रेडी हैं, लास्ट में हम लोग प्लेगरिज्म चेक करते हैं, डुप्लीकेसी चेक करते हैं, तो वो आता है पोस्ट डेटा एनालिसिस के अंदर, ठीक है। जो हमारे जर्नल होते हैं, मैन्युस्क्रिप्ट्स होते हैं, उसकी जो सबमिशन करवानी होती है वो सब चीज़ें पोस्ट डेटा एनालिसिस के अंदर आती हैं। एंड इसमें आईसीटी एक मेजर रोल प्ले करता है। अगर मान लो कि आप लोग कंप्यूटर का यूज़ नहीं कर रहे हो, आप लोग बुक्स देख रहे हो, पुराने पब्लिकेशंस को लाइब्रेरीज में जाकर के ढूंढ रहे हो, तो आप लोगों को बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, प्लेगरिज्म ढूंढने में बहुत टाइम लग जाता है। लेकिन अगर आप लोग आईसीटी का, कंप्यूटर और इंटरनेट का यूज़ करते हो तो आप क्या करते हो, अपनी जो भी आपकी थीसिस आप लोगों ने लिखी है उसको as it is copy paste कर दोगे इंटरनेट पे, तो वो आप लोगों को बता देगा कि ये डुप्लीकेट डेटा है या नहीं है, ठीक है। तो इसमें थोड़े बहुत चेंजेस करके आप लोगों का जो ये चीज़ें हैं इसको हम लोग एक्सेप्ट कर सकते हैं। जैसे कि प्लेगरिज्म चेक करने के लिए बहुत सारे हमारे पास ऐप्स होते हैं, ठीक है, जैसे कि ग्रामरली होता है, आर्टिकल चेकर होता है, डुप्लीकेट चेकर होता है, डुप्ली चेकर जिसको बोलते हैं। सो ये जितने भी सॉफ्टवेयर्स हैं ये आप लोगों को एक्चुअल रिसर्च के टाइम पे हेल्प करेंगे, ठीक है। सो अगेन मैं बोल रही हूँ कि नेक्स्ट वीडियो को आप लोग ज़रूर देखिएगा क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है, टू टू थ्री क्वेश्चन ज़रूर पूछे जाते हैं। सो नेक्स्ट lecture में हम डिस्कस करेंगे जो भी गवर्नमेंट ने इनिशिएटिव्स लिए हैं, जो भी वेबसाइट्स हैं जो कि एक रिसर्चर को हेल्प करती है उसके रिसर्च के टाइम पे, उसमें हम डिस्कस करेंगे शोध शोध गंगा, शोध गंगोत्री, विद्यामित्र, विद्वान, इंडकैट एंड इन्फ्लिबनेट, ठीक है। सो ये again most important video lecture होने वाला है, राइट। सो आज के लिए सिर्फ इतना ही। आई होप ये कॉन्सेप्ट आप लोगों को समझ आ गया है। अगर आप लोगों को इसमें कोई भी प्रॉब्लम है, कोई भी क्वेरीज है या कंप्लीट रिसर्च मेथोडोलॉजी में किसी भी टॉपिक में आप लोगों को कोई प्रॉब्लम है तो आप लोग कमेंट करके हमें बता सकते हो, हम उस पर सेपरेट ट्रिक्स आप लोगों के लिए लेकर आएंगे। सो आज के लिए सिर्फ इतना ही। Thank you so much for watching this video and I wish you all the very best.